बेचारे सैमी ज़ेन का रोना मुझसे नहीं देखा जा रहा, तुमसे देखा जा रहा है यार। वेल तो ही guys, welcome to the my channel, my name is Pankaj. तो इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं हॉट टॉपिक, मतलब कि Wrestling रिलेटेड न्यूज़ के बारे में। सो now let's start करते हैं वीडियो को। वेल तो first of all first thing की तरफ चलते हैं। वेल जो कि बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग थिंग निकल के आई है वो भी डब्ल्यू की तरफ से। एंड यहाँ पे जो मैट रिडल है ना, the king of bros Matt Riddle, तो उनका हो सकता है कि हमें नाम चेंज होते हुए दिखाई दे सकता है आने वाले फ्यूचर में, जो कि मैट रिडल है। तो मैट रिडल से हमें कुछ और नाम भी देखने को मिल सकता है। सो ये तो देखना बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग रहेगा भाई यार। मैट रिडल नाम तो बहुत ही अच्छा है, पता नहीं डब्ल्यू को इसमें क्या खराबी दिख गई कि इस नाम को डब्ल्यू चेंज करना चाहती है। एंड मैट रिडल से अब पता नहीं कौन सा रिडल रखेगी या फिर रिडल ही हटा देगी, सिर्फ मैट रखेगी, मतलब ऐसा कुछ थिंग हमें देखने को मिल सकता है फ्यूचर में। सो ये थिंग देखना बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग रहेगा कि मैट रिडल का हमें अगला नाम क्या देखने को मिल सकता है। एंड तुम लोग गेस कर सकते हो कमेंट सेक्शन में कि मैट रिडल का हमें अगला नाम क्या देखने को मिल सकता है। मे बी वैसा नाम हमें देखने को मिल जाए, तुम्हारा कमेंट सेक्शन में प्रेडिक्शन सही निकल जाए, हो सकता है ऐसा कुछ हो जाए। वेल तो नेक्स्ट वन थिंग की तरफ चलते हैं। वेल नेक्स्ट वन थिंग जो कि बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग है। वेल तो जैसा कि तुम लोग को बता दूं कि कल, मतलब कल जब टॉकिंग स्मैक हमें देखने को मिला था तो वहाँ पे मैच कंफर्म होते हुए दिखाई दिया एज वर्सेस रोमन रेंस का मनी इन द बैंक के लिए। सो, जो मैच कंफर्म हुआ तो उस टाइम पे वहाँ पे Seth Rollins, जो कि Seth Rollins वहाँ पे मौजूद थे एंड पैट मकाफी भी थे। सो यहाँ पे Seth Rollins मतलब जैसे ही कंफर्म हुआ ये मैच, पैट मकाफी इस चीज़ को बताएं एंड उस चीज़ को देखते हुए Seth Rollins का जो रिएक्शन था ना भाई साहब, मतलब मज़ा आ गया ये रिएक्शन देख के। तो यार मतलब खतरनाक रिएक्शन Seth Rollins का देख के। एंड ऐसा लग रहा था ना कि Seth Rollins यार मतलब बहुत ही ज़्यादा गुस्सा है इस चीज़ को देख के एंड मतलब बहुत ज़्यादा शौक भी है इस चीज़ को देख के कि भाई एक हॉल ऑफ फेमर, एक वो बंदा जिसने मतलब यार वो आके एक बार हार चुका है रसलमेनिया में, वो वापस से आके मैच ले रहा है और मुझे मैच नहीं मिल रहा, मैं इतने दिनों से लड़ रहा हूँ, इतने दिनों से रेगुलर काम कर रहा हूँ। Seth Rollins ये सोच रहे होंगे अपने दिमाग में कि मैं इतने दिनों से रेगुलर काम कर रहा हूँ बट मुझे मैच नहीं मिला। मैंने यूनिवर्सल चैंपियनशिप के लिए एडम पियर्स को बोला था, फिर भी उस एडम पियर्स टकलिया जॉनी सिंस ने मुझे मैच नहीं दिया मनी इन द बैंक में, वो भी रोमन रेंस के अगेंस्ट, जो कि मैं ये चीज़ डिजर्व करता हूँ, ना कि rated R superstar Edge deserve करता है। सो Seth Rollins ये सोच रहे होंगे अपने दिमाग में एंड मे बी ये चीज हमें आगे चल के देखने को मिल सकता है Seth Rollins के गुस्से में, और गुस्सा तो हमें उनके चेहरे पे साफ साफ दिखाई दे रहा था Seth Rollins के। सो मे बी ये गुस्सा फूट सकता है मनी इन द बैंक में या फिर फूट सकता है अगले स्मैकडाउन में, जो कि देखना बहुत ही ज्यादा इंटरेस्टिंग रहेगा। क्या Seth Rollins एज को हो सकता है अटैक करते हुए दिखाई दे जाए, जिससे Seth Rollins मारने की कोशिश करे बहुत ही अच्छे खासे तरीके से एज को, एंड हो सकता है मार मार के इंजर्ड भी कर सकते हैं, या फिर हो सकता है कि वेट करे थोड़ा। हाँ Seth Rollins थोड़ा वेट करे, फिर जाके मनी इन द बैंक में जो मैच देखने को मिले Roman Reigns versus Edge का, उस मैच में जाके जो कि रेटेड आर सुपरस्टार एज को यूनिवर्सल चैंपियनशिप जीतने ना दें और उनको मतलब किसी न किसी तरीके से हरवाते हैं। एंड फिर इसके बाद जो हमें रूमर्स उठ रहे हैं कि समर स्लैम में एज वर्सेस Seth Rollins देखने को मिल सकता है, सो ये बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग हो जाएगा। या फिर अगले हफ्ते Money in the Bank qualifying के लिए मैच मांगे Seth Rollins, एंड हो सकता है कि Seth Rollins को Adam Pearce Money in the Bank qualifying के लिए मैच दे दे एंड Seth Rollins qualify कर दे and Money in the Bank ladder match जीते एंड जो मनी इन द बैंक है वो जीतकर ब्रीफकेस लेकर कैश इन कर दे इन दोनों के मैच में एंड जीत जाए यूनिवर्सल चैंपियन, जो कि हिस्टोरिक थिंग देखने को मिल सकती है अगर ऐसा थिंग देखने को मिला तो। फिर समर स्लैम में हमें ट्रिपल थ्रेट भी देखने को मिल सकता है, Roman Reigns versus Edge versus Seth Rollins, so ये थिंग भी बहुत ज़्यादा बेटर बन सकती है। मतलब ओवरऑल यहाँ पे इस Seth Rollins के फेस एक्सप्रेशन ने, Seth Rollins के इस मतलब इस मतलब बताने के जताने के भाव ने बहुत ही कुछ बता दिया कि हमें आगे कुछ ना कुछ बहुत बड़ा देखने को मिल सकता है। एंड Seth Rollins के इस चेहरे को देख के तो यही लग रहा है एंड बहुत ही बड़ा बुरा भी हो सकता है हमारे एज के साथ। Seth Rollins हो सकता है कुछ भी कर सकते हैं क्योंकि वो मसाया है भाई साहब, मतलब मसाया है। तो Seth Rollins the visionary कुछ भी कर सकते हैं। वेल तो नेक्स्ट वन थिंग की तरफ चलते हैं। वेल तो ये थिंग है ए ई डब्ल्यू की तरफ से। तो ए ई डब्ल्यू के कुछ रेसलर्स जो हैं, I think Eddie Kingston वो थे जिन्होंने मतलब डायनामाइट खत्म हो गया उसके बाद तो डब्ल्यू के ऊपर शॉट्स लेना शुरू कर दिया, मतलब लाइव क्राउड के सामने शॉट्स ले रहे थे डब्ल्यू के ऊपर कि डब्ल्यू ऐसी है, डब्ल्यू वैसी है। देखो यार, ये जितने ए ई डब्ल्यू के रेसलर्स हैं ये सिर्फ शॉट्स लेने में, और उनका खुद ऑनर जो है वो टुनटुनवा, वो खुद शॉट्स लेने में ही बिजी रहेगा। कभी कोई एक ऐसा काम करो जो कि तुम बीट करो, वन मिलियन की रेटिंग पार करो, तुम टू थ्री मिलियन पहुंचो, तब जाके बात करो कि हाँ हमने डब्ल्यू को बीट कर दिया, हमने ये कर दिया, हमने वो कर दिया। पहले से शॉर्ट्स नहीं, हमें शॉर्ट्स नहीं, तुम्हारा काम चाहिए, तुम्हारा काम चाहिए, तुम काम करके दिखाओ उतना, तुम डब्ल्यू को सामने से बीट करके दिखाओ, उनके सामने हेड टू हेड आके करके दिखाओ एंड तब उनको बीट करके दिखाओ, तब दिखाना अपनी वो जो क्या बोलते हैं, तुम जो शॉर्ट्स लेते हो ये करते हो। देखो बोलने से कोई फायदा नहीं है, तुम बोलते रह जाओगे, काम करके दिखाओ, क्योंकि बोलने वाले बहुत बोल के गए, और पहले काम करके दिखाओ फिर बाद में आके इधर शॉर्ट्स जो लेना है, जो कुछ करना है कि हमने ऐसा कर दिया, हमने वैसा कर दिया। देखो स्टिल कितना भी डब्ल्यू बैड करे, रिलीज करे, चाहे कुछ भी करे, फिर भी डब्ल्यू टॉप पे है। क्यों? तुम्हें क्या रीज़न नहीं पता? तो ठीक है, तुम पहले वैसा कुछ काम करो, फिर जाके यहाँ पे शॉर्ट्स लेना शुरू करो, ये करो वो करो, ठीक है। अभी जितना चार लाख पाँच लाख तुम लोग रेटिंग्स ला रहे हो ना, उतनी ही लाने में उससे बड़ा उससे बड़ा कुछ करो, फिर उसके बाद आके फिर मतलब एन एक्स टी को तुम बीट किए ना, ठीक है, फिर स्मैकडाउन रॉ को बीट करने की कोशिश करना, ठीक है, ओके। तभी तक शॉर्ट्स अपना तुम लेते रहो, पता नहीं कैसा शॉर्ट्स लेते हैं, बेमतलब का शॉर्ट्स ये वो, ठीक है यार, तुम लोग का मर्जी है, तुम लोग ले हो, ठीक है, हमारा क्या कहना है, बट बे मतलब कि पहले वो काम करके दिखाओ फिर शॉट्स लेना शुरू करो ना। वेल, तो आपका क्या ओपिनियन है इस थिंग के ऊपर वो मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। एंड आपको न्यूज़ कैसी लगी वो भी मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। एंड अगर आपको वीडियो पसंद आई तो यार लाइक डिसलाइक शेयर सब्सक्राइब जो भी करना है कर सकते हो। एंड हाँ, सो फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय एवरीवन। एंड हाँ, राइवलरी वाली वीडियो आज शाम को पाँच बजे या फिर उससे थोड़ा लेट भी हो सकती है तो आ जाएगी, तो उसका वेट करते रहना। तो वेल अगर आपको वीडियो पसंद आई तो यार जो करना है वो करो। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय एवरीवन। पर समय की मार है, ये मेहनत की हार है, ये खुद को बदलना तो मेरे शब्दों के विचार है। अफसोस है कि आज सबने इसको भुलाया, फ्राइडेज को इसने आर के ओ था लगाया।